C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का तीसरा पाठ, nandu Haathi, पृष्ठ 21। यह है nandu. यह कहानी nandu नाम के हाथी के बारे में है। nandu नींद से जागा और उसने अपनी आँखें खोलीं। कुछ देर के लिए उसे पता ही नहीं चला कि वह कहाँ है। उसे लगा कि वह स्लेटी भूरे पेड़ों के एक बड़े से जंगल में है। उसने अपनी आँखें घुमाईं, फिर उसे कुछ जाना पहचाना सा लगा। ओह, ये तो अम्मा हैं। जिसे वह भूरा स्लेटी जंगल समझ रहा था, वह उसके परिवार के साथियों के पैर और सूंड थी। सूरज आसमान में चमक रहा है। उसकी गर्मी अब तेज होने लगी है। नानी माँ ज़ोर से चिंघाड़ी। वे इस झुंड में सबसे बड़ी हैं। वे जंगल की तरफ़ चल दीं। बाकी सब हथनियों ने भी नानी माँ को जंगल की तरफ़ जाते देखा तो वे सब भी उनके पीछे चल दीं और nandu भी। पृष्ठ बाईस। जंगल पहुँचते ही यह झुंड बिखर गया। वे सभी अपने मनपसंद पत्तों और झाड़ियों को खाने के लिए अलग-अलग हो गए। कुछ देर खाने के बाद सभी नदी की तरफ़ चलने लगे। सब बच्चे पानी में खेलने लगे। कुछ बड़ी हथनियाँ नदी किनारे मिट्टी में लेट गईं। क्या तुम जानते हो, एक बड़ा हाथी एक दिन में सौ किलोग्राम से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है। हाथी बहुत कम आराम करता है। यह एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोता है। हाथी को पानी और कीचड़ से खेलना बहुत भाता है। इससे उसके शरीर को ठंडक मिलती है। वैसे उसके कान भी पंखे की तरह होते हैं। गर्मी लगने पर हाथी अपने कान हिलाकर हवा करता है। पता करो, nandu तो सिर्फ़ तीन महीने का है, लेकिन उसका वज़न 200 किलोग्राम है। तुम्हारा वज़न कितना है? तुम्हारी उम्र के कितने बच्चों का वज़न मिलाकर nandu के वज़न के बराबर होगा? पृष्ठ तेईस।
यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें कुछ हाथी पानी में खेल रहे हैं। खेल खेल में nandu ने अपने साथियों को एक दूसरे की पूंछ खींचते हुए देखा। उसने सोचा, मैं बहुत छोटा हूँ, कहीं ये सब मेरे ऊपर ना गिर जाएँ। वह उनके पास नहीं गया और धीरे से अपनी अम्मा के पास जाकर खड़ा हो गया। अम्मा ने nandu को पानी की तरफ़ धकेला, मानो उसे पानी में खेलने के लिए कह रही हो। nandu धीरे से पानी की तरफ़ चल दिया। उसे तो पानी के साथ खेलना बहुत पसंद था। उसके दोस्त भी पानी में ही थे। पानी के पास पहुँचते ही पानी का एक फव्वारा nandu के सिर पर गिरा। nandu पूरा भीग गया। उसने देखा यह उसके दोस्तों की शरारत थी। वह मुस्कुराकर पानी से खेलने लगा। पृष्ठ चौबीस। सूरज डूबने से पहले ही झुंड फिर से जंगल की तरफ़ चल दिया। जंगल में पहुँचते पहुँचते nandu बहुत थक गया। वह दूध पीते पीते अपनी अम्मा के पैरों के बीच में सो गया। तुमने सुना कि nandu हाथी अपने झुंड के साथ रहता है। हाथियों के झुंड में केवल हथनियाँ और बच्चे ही रहते हैं। झुंड की सबसे बुज़ुर्ग हथनी ही पूरे झुंड की नेता होती है। एक झुंड में दस से बारह हथनियाँ और बच्चे होते हैं। हाथी चौदह पंद्रह साल तक ही इस झुंड में रहते हैं। फिर वे झुंड छोड़ देते हैं और अकेले रहते हैं। nandu भी जब चौदह पंद्रह साल का हो जाएगा तो वह अपना झुंड छोड़ देगा। हाथी की तरह ही और भी कुछ जानवर समूह में एक साथ रहते हैं। जानवरों के ऐसे समूह को झुंड कहते हैं। झुंड में रहने वाले जानवर मिलजुल कर सभी काम करते हैं, जैसे खाने की तलाश में घूमना, खेलना और नहाना। अगर तुम nandu होते और झुंड में रहते तो क्या-क्या करते? हाथियों के झुंड में सभी फैसले सबसे बुज़ुर्ग हथनी लेती है। तुम्हारे परिवार में घर के फैसले कौन लेता है? हाथियों के झुंड का एक कोलाज बनाओ। इसके लिए तुम हाथियों के जितने चित्र इकट्ठा कर सकते हो, करो। अब उन्हें काटकर अपनी कॉपी में चिपकाओ। पृष्ठ 25।
nandu वह सब करता था जो उसे पसंद था। यदि तुम्हें अपने दोस्तों के साथ घूमने के लिए पूरा एक दिन मिले तो तुम उस दिन क्या-क्या करोगे? लिखो। पता करो और लिखो कौन-कौन से जानवर झुंड में रहते हैं। क्या तुम भी समूह में रहते हो? तुम्हें समूह में रहना कैसा लगता है? तुम्हारे हिसाब से समूह में रहने के फायदे और नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं? आप दो कॉलम बनाएँ, एक कॉलम में लिखें फायदे और दूसरे कॉलम में लिखें नुकसान। हाथी को चेन से बंधे होने पर कैसा महसूस होता होगा? अपनी भावनाएँ बताएँ तथा चर्चा करें। पृष्ठ 26। क्या तुमने हाथी पर सवारी की है? कैसा लगा? तुम कौन-कौन से जानवरों पर बैठे हो? उनके नाम लिखो। तुमने अपने Aas Paas फिल्मों या किताबों में कई जानवरों को देखा होगा। अकेले और झुंड में देखे गए जानवरों में से किसी एक के बारे में पता करो और कुछ बातें लिखो। पृष्ठ 27। सोचो और लिखो। बगुला भैंस पर क्यों बैठा होगा? क्या तुमने किसी जानवर को दूसरे जानवर पर सवारी करते देखा है? उसका नाम लिखो। सवार जानवर नाम लिखो। सवारी देता जानवर उसका नाम लिखो। ऐसे और जानवरों के नाम लिखो जिन्हें हम सवारी के काम में लाते हैं। ऐसे जानवरों के नाम लिखो जिन्हें हम सामान ढोने के काम में लाते हैं। पृष्ठ 28। तुम्हारा अपना हाथी बनाओ। यहाँ हाथी का एक चित्र दिया गया है। इस चित्र को देखकर ऐसा ही एक बड़ा चित्र एक मोटे कागज पर बनाओ। अब इसे बाहरी रेखा पर से काटो। इस चित्र में जहाँ काटो लिखा है उस जगह पर ध्यान से काटो और बस काटना ऐसे है कि उसको अलग नहीं कर देना है, ठीक है। इसी तरह जहाँ मोड़ो लिखा है वहाँ से मोड़ लो और अब पूंछ बनाकर चिपका दो। इस तरह से बन जाएगा हाथी। ऐसा हाथी बनाकर अपनी कक्षा में लटकाओ और अपने साथी के बनाए हुए हाथी को भी देखो। पृष्ठ उनतीस। जानवरों की सभा।
यहाँ कुछ जानवर आपस में बात कर रहे हैं। वे क्या-क्या कह रहे हैं, इन पर संवेदनशीलता से चर्चा करें। सांप बोला, यह पिटारी ही अब मेरा घर बन गया है। मैं तो जंगल के जानवरों से मिलना और खुली हवा लेना मानो भूल ही गया हूँ। बस पिटारी है और ये सपेरा। भालू बोला, यह मत सोचो कि मैं सर्कस में बहुत खुश हूँ। नाचो, कूदो, आग के गोले में से निकलो और भी न जाने क्या क्या। ना करो तो भूखे रहो और पिटाई अलग से। घोड़ा बोला, तुमने मेरी दौड़ ही देखी है। मेरे पैरों के नीचे जब लोहे की नाल ठोकते हैं तो दर्द से जान निकल जाती है। बंदर बोला, नाचते नाचते हमारी तो कमर ही टूट गई। मन ना हो फिर भी नाचो, वह भी खाली पेट। बिल्ली बोली, म्याऊं म्याऊं म्याऊं। मैं लोगों के लिए कुछ भी काम नहीं करती, फिर भी बच्चे मुझे बहुत प्यार करते हैं, दूध पिलाते हैं और सहलाते भी हैं। मैं अपनी मर्ज़ी से सब जगह आती जाती हूँ। कबूतर बोला, गुटर गूं गुटर गूं। जानते हो, लोग मुझे बुला बुला कर बड़े प्यार से दाना खिलाते हैं। पृष्ठ तीस। चर्चा करो। तुमने जानवरों की बातें सुनी, तुम्हें क्या लगता है इनमें से कुछ उदास क्यों हैं? पेड़ों पर झूमते और लटकते बंदरों और मदारी के बंदर में तुम्हें क्या अंतर लगता है? हाथी के कितने पैर? यहाँ एक हाथी का चित्र दिया गया है। इस चित्र को इस तरह से बनाया गया है कि ऐसा लगता है हाथी के चार नहीं, आठ पैर हों। क्या आप जानते हो, हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की यानी अपने साथियों की मदद करते हैं। अपने बच्चों की देखभाल और सुरक्षा के लिए एक दूसरे का साथ देते हैं। nandu Haathi. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का तीसरा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.